Hello friends, welcome back to Ritisha fun world. So friends, आज हम स्टार्ट करते हैं maths magic book का chapter number 1 shapes and spaces. लेकिन वीडियो को आगे देखने से पहले please subscribe my channel and press the bell icon button and also do like share my videos. लेकिन फ्रेंड्स, इस चैप्टर को हम टू पार्ट्स में करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं chapter 1 shapes and spaces inside outside. इसमें देखिए फ्रेंड्स, एक स्टोरी है, Arab and his camel. The Arab is and his camel. एक अरब है और एक उसका कैमल है। The Arab and his camel. It was a cold winter day, बहुत ठंड की बात है। The Arab was travel on the camel back. Arab camel की बैक पर ट्रैवल कर रहा था। एट नाइट, नाइट में the Arab pant pitched his tent. Arab ने अपने टेंट को वहाँ पर पिच किया एंड वेंट इनसाइड इट, और उसके अंदर चला गया और कैमल उसके बाहर था। तो मतलब इनसाइड अंदर, आउटसाइड बाहर। Then camel ask, can I come inside? Arab said yes, may I put my front leg inside? Then camel said, क्या मैं अपना फ्रंट लेग अंदर रख सकता हूँ? अरब कहता है okay. Then camel said, can I come inside too, it's too cold. Yes. थोड़ी देर में क्या होता है, कैमल पूरा बाहर आ जाता है और अरब कैमल अंदर आ जाता है और कैमल, अ, अरब बाहर रह जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं next exercise, bigger and smaller. बच्चों बिग का मतलब होता है बड़ा, स्मॉल का मतलब होता है छोटा। जैसे पहले उसमें है rhinoceros and dog. Rhinoceros is big and dog is small. Then big leaf, small leaf, banana leaf है और एक स्मॉल लीफ है, इसमें Smaller टिक करना है तो Smaller लीफ। फिर है दूसरे में चिपमंक एंड काउ, तो chipmunk is small. Then big tyre and small tyre, big tyre and small tyre, इसमें स्मॉल टायर को टिक करना है। अब इस फिगर में, इस एक्सरसाइज में भी हमें बिगेस्ट एंड स्मॉलेस्ट करना है। तीन ट्री हैं, पहले स्मॉलेस्ट, फिर बिगेस्ट है, फिर मीडियम साइज है। तो फर्स्ट जो टिक होगा स्मॉलेस्ट, सबसे first tree. Then animal, dog, cat and elephant, इसमें बिगेस्ट पूछा है। बिगेस्ट मतलब सबसे बड़ा। बच्चों आप बताओ कौन सा है सबसे बड़ा? सबसे बड़ा होता है इसमें एलिफेंट। गुड। फिर है टिक द स्मॉलेस्ट फ्रूट। अब बताइए आप स्मॉलेस्ट फ्रूट कौन सा है? The smallest fruit is cherry. Good. फिर बबल्स है, अब बबल्स में आपको बताना है कौन सा बबल बिग है, बिगेस्ट बबल। अब टॉप और बॉटम, टॉप का मतलब ऊपर, बॉटम का मतलब नीचे। जैसे आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, येलो कलर का जो, अ, टी शर्ट पहना है वो बच्चा टॉप पर है, ब्लू वाला नीचे है। टॉप पर बर्ड है और बॉटम में कैट है। अब देखिए, अब जैसे कि इसकी एक्सरसाइज है, इसमें एक पोर्टर है, उसने बहुत सारे घड़े रखे हुए हैं, 1 2 3 ऐसे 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 स्टैक लगा रखा है। तो इसमें बताना है कि टॉप पर कौन सा है। टॉप पर सबसे छोटा वाला घड़ा है।
देन इसकी नेक्स्ट एक्सरसाइज है जिसमें कि हमको ये बताना है कि एक कैट है और एक डॉग है, डॉग पपी नीचे है कि बॉटम में कौन सा है। बॉटम का मतलब नीचे, तो जो ग्रे कलर का बेबी है वो नीचे है। अब करते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज। इसमें ये बताना है फार एंड नियर। फार का मतलब होता है दूर, नियर का मतलब होता है पास। तो कौन सी वर्ड घर के पास है बताओ, पिंक वाली या येलो वाली? येलो वन, गुड। अब इसमें बताना है कि ट्री के कौन फार्दर है, कौन दूर है। एक देखो येलो कैट है, एक ऑरेंज कैट है, है ना। तो येलो कैट है जो दूर है, दैट इज फार्दर, गुड। अब देखिए जो बेबी है वाइट कलर की जो ड्रेस पहना हुआ है वो बेबी नियरर है स्विंग के, और दूसरा वाला फार्दर है। अब जो एक ट्री के पास चार पपी आ रहे हैं, उन पपीज़ में बताना है कि कौन सा वाला पपी फार्दर है, जो सबसे दूर, जो सबसे एंड में आपको अपने राइट हैंड साइड की तरफ दिख रहा है सबसे एंड में, that puppy is farther. Word देखो कि कौन सी वर्ड जो आपके राइट लेफ्ट हैंड पर, जो बिल्कुल लेफ्ट हैंड पे जो ट्री हुआ है, सॉरी नियरेस्ट पूछा है, जो राइट हैंड पे ट्री है वो फार्दर है। अब इस एक्सरसाइज में है हमारा on the table, below the table. On ऊपर, बिलो नीचे, अंडर उसके अंदर। तो क्वेश्चन है tick, tick right on the child on the table. On the table देखो जो है उसको हमने नेक्स्ट पेज पर टिक किया हुआ है। अंडर द टेबल एक बेबी है उसे ग्रीन कलर से क्रॉस किया हुआ है। On under above below, on ऊपर, अंडर नीचे, अबव ऊपर, बिलो नीचे। तो चलिए अब इसमें बस एक एक्सरसाइज है छोटी सी, एक पिक्चराइजेशन है, उसको हमें Discuss करना है। तो इसमें देखिए फोर लेडीज़ हैं, एक लहंगा पहनकर लेडीज़ है वो मटका लेकर जा रही है, वेल के पास है वो वेल से फार्दर है, येलो और पिंक कलर में, ब्लू कलर में उससे पीछे है। अब हम किसी भी, जैसे अब हम चिड़िया से देख स-, ये, अ, गर्ल है उससे देख सकते हैं कि कौन सी गर्ल पास है ट्री से। तो हमें सिर्फ इसमें फार टॉप एंड बॉटम, जैसे पिंक कलर की है वो टॉप पर है, बॉटम में नीचे बच्चे बैठे हुए हैं, top bottom far near. This is all about the chapter 1 का maths magic बुक का chapter 1 space and spaces का अभी हमने पार्ट किया है। जो अभी रेस्ट एक्सरसाइज है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो उसके लिए please keep watching my channel, please subscribe my channel and do like share my videos. Bye, love you.